Student, welcome to our new lecture. और इसमें हम देखने वाले हैं chemical property of metal. Class tenth की टॉपिक है ये, मेटल एंड non metal में। मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टी कवर हो चुकी है, इसमें हम देखेंगे केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल। तो केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल में सबसे पहली हेडिंग आती है reaction of metal with oxygen. मतलब मेटल का रिएक्शन अगर हम ऑक्सीजन से करते हैं तो फिर क्या बनेगा, क्या बनने वाला है। तो सबसे पहले अगर सबसे पहली हेडिंग यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे देखो लिखा गया है reaction of metal with oxygen. अगर रिएक्शन का आ, मेटल का रिएक्शन अगर ऑक्सीजन से करें तो फिर क्या बनेगा। तो जैसे देखो यहाँ पे दिया गया है when metal are burn in air. देखो मेटल को अगर एयर में बर्न करते हैं, अब ऑक्सीजन हमें कहाँ से मिलने वाली है? ऑक्सीजन कहीं से हम अलग से लेके नहीं आएंगे, ऑक्सीजन हमें एयर से ही मिलेगी। तो जाहिर सी बात है अगर बर्निंग के लिए ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा कंपलसरी होता है, अगर ऑक्सीजन नहीं है तो बर्निंग नहीं होगी, कोई चीज़ नहीं जलेगा। तो मेटल को अगर हम क्या करें कि एयर में बर्न करें, ठीक है, तो क्या बनेगा। तो when the metal are burn in air they react with oxygen and form the metal oxide. मतलब मेटल को अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं या फिर एयर में क्या करते हैं, बर्न करते हैं, तो वो मेटल ऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। जैसे पहला रिएक्शन यहाँ पे दिया गया है, अगर मान लो हमारे पास सोडियम मेटल है तो सोडियम मेटल को हम ऑक्सीजन के साथ अगर हम बर्न करते हैं, यहाँ पे फर्स्ट रिएक्शन है, मान लो हमारे पास सोडियम मेटल है, सोडियम मेटल को हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन के साथ बर्न करते हैं। अब अगर सोडियम मेटल को ऑक्सीजन के साथ बर्न किया जाएगा तो ये बनाएगा सोडियम ऑक्साइड, ठीक, ये तो पहली हेडिंग थी। अगर दूसरी एग्जाम्पल की बात करें कि दूसरा एग्जाम्पल क्या हो सकता है, तो जैसे सोडियम मेटल था, दूसरा हमने ले लिया पोटेशियम, ये भी मेटल ही होता है। अब पोटेशियम को अगर ऑक्सीजन के साथ बर्न किया जाएगा या फिर मान लो एयर में बर्न किया जाएगा, चाहे ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करो या फिर एयर में बर्न करो, तो अगर बर्निंग का प्रोसेस हो रहा है तो मतलब कहीं ना कहीं ऑक्सीजन से रिएक्शन हो रहा है, है ना। तो अगर पोटेशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो वो क्या बनाएगा, पोटेशियम ऑक्साइड, है ना, के टू ओ, ये क्या बन जाएगा, पोटेशियम ऑक्साइड। नेक्स्ट एग्जांपल इसमें और भी आता है, जैसे अगर मान लो हम मैग्नीशियम का क्या करते हैं, बर्निंग करते हैं मैग्नीशियम का ऑक्सीजन के साथ, जैसे इसको बर्न करेंगे, है ना, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड।
ठीक, सिमिलरली अगर फोर्थ एग्जांपल की बात करें तो जैसे एल्यूमिनियम दिया गया है, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं या फिर एयर में बर्न करते हैं तो फिर ये क्या बन जाएगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। बात समझ में आ रही है? मतलब कोई भी मेटल है, अगर उस मेटल को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा जा रहा है तो वो रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बनाने वाला है, है ना। तो ये थी इसकी केमिकल प्रॉपर्टी। और केमिकल प्रॉपर्टी में सबसे पहली चीज़ रिएक्शन विथ ऑक्सीजन, मतलब मेटल का रिएक्शन किससे हो रहा है, ऑक्सीजन से हो रहा है। नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी अगर हम देखें तो यहाँ पे आता है reaction of metal with water. अगर मेटल का रिएक्शन हम क्या कर दें, वाटर के साथ करें, है ना, कोई भी मेटल है उसका रिएक्शन अगर वाटर के साथ होगा तो क्या बनने वाला है। तो जैसे मान लो हमारे पास कोई मेटल है और उस मेटल को अगर हम वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या बनाता है, मेटल हाइड्रोक्साइड, और प्लस में हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है और उसके साथ साथ कुछ ना कुछ एनर्जी का फॉर्मेशन करता है, एनर्जी इवॉल्व होती है मेटल हाइड्रोक्साइड बनाने के साथ। ठीक है, मतलब मेटल अगर वाटर से रिएक्ट कर रहा है तो वो क्या बनाएगा, metal hydroxide plus hydrogen gas plus कुछ एनर्जी को इवॉल्व करेगा। ठीक है, अगर इसकी डेफिनेशन देखें तो ये क्या होता है, when metal react with water to form the hydroxide. ठीक है, मेटल हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन करेगा to form the metal hydroxide, hydrogen gas and evolve heat. मतलब वो क्या कर रहा है, हीट का, हीट इवॉल्व करेगा, हीट या फिर एनर्जी क्या करेगा, इवॉल्व करेगा। ठीक है, अब इसका अगर बेसिक फॉर्मूला देखें तो जैसे मान लो मेटल है, वाटर के साथ रिएक्ट करा, प्रोडक्ट में क्या बना रहा है, metal hydroxide plus hydrogen gas, और प्लस में ये कुछ ना कुछ एनर्जी का फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, अब ये तो हो गया। अगर इसके हम एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे मान लो हमारे पास दिया गया है सबसे पहला एग्जाम्पल सोडियम, सोडियम मेटल है। सोडियम मेटल को वाटर से अगर रिएक्ट करें तो ये तो क्या होगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगा। आपने सुन रखा होगा कि अगर सोडियम को वाटर में रख दें या फिर वो तो वो ब्लास्ट हो जाता है, है ना, बंद कर जाता है, अपने आप बंद कर जाता है। तो अगर सोडियम मेटल को वाटर से साथ रिएक्ट करें तो बनेगा तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन गैस भी इवॉल्व होगी, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा, एनर्जी बहुत ज़्यादा रिलीज होगी, ब्लास्ट हो जाता है, है ना। दूसरा अगर हम पोटेशियम लेते हैं, पोटेशियम मेटल को वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो पोटेशियम मेटल अगर वाटर के साथ रिएक्ट करोगा होगा तो ये क्या बनेगा, potassium hydroxide plus hydrogen gas, plus इसमें भी कुछ ना कुछ एनर्जी का इवॉल्व होगा। नेक्स्ट आता है मैग्नीशियम।
मैग्नीशियम, अगर मैग्नीशियम की बात करें, मैग्नीशियम वाटर से अगर रिएक्ट होता है तो ये बनाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड प्लस में हाइड्रोजन गैस प्लस कुछ ना कुछ एनर्जी बनाएगा ये, ठीक। नेक्स्ट एग्जांपल कैल्शियम अगर ले लें, कैल्शियम को वाटर के साथ रिएक्ट करें, ठीक है। अच्छा, इसको बैलेंस करने के लिए हमने क्या कर रखा है, जैसे कैल्शियम है यहाँ पे टू एच टू ओ ले रखा है। अब चूँकि कैल्शियम की का जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो प्लस टू होता है, टू ओ एच माइनस ऐसे रिएक्ट करेगा तो बैलेंसी की वजह से इसको वन टू हमें करना पड़ा है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर कैल्शियम का वाटर से रिएक्शन हो तो ये क्या बनाएगा, calcium hydroxide plus hydrogen gas, और प्लस में क्या होगा, कुछ एनर्जी इवॉल्व करेगी। नेक्स्ट एग्जांपल आता है, अगर मान लो एल्यूमिनियम ले लिया जाए, मेटल चेंज कर दें, एल्यूमिनियम ले लें, तो एल्यूमिनियम को हमें वाटर के साथ अगर रिएक्ट करेंगे तो ये क्या बनाएगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड प्लस में हाइड्रोजन गैस, ठीक है। ये तो इतना हो गया। इसके बाद लास्ट में आता है रिएक्शन विथ क्लोरीन, मतलब मेटल का रिएक्शन हमें किससे करना है, क्लोरीन से करना है। तो ये तो सबसे इजी चीज़ है, metal react with chlorine to form the ionic chloride. अगर मेटल को क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेंगे तो आयनिक क्लोराइड या फिर जिसको हम सॉल्ट बोलते हैं उसका फॉर्मेशन करेगा। अब जैसे मान लो हमारे पास सोडियम है, सोडियम का रिएक्शन हम क्या करते हैं, क्लोरीन गैस से करते हैं तो टू एन ए सी एल बन जाएगा। कैल्शियम है, कैल्शियम का रिएक्शन क्लोरीन गैस से करेंगे तो ये सी ए सी एल टू बन जाएगा। अगर मान लो हमारे पास मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम का रिएक्शन हम क्लोरीन गैस से करते हैं तो ये M G C L two बन जाएगा। नाम सबका क्लियर करते हैं, सोडियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक है। तो ये क्या हो गया, रिएक्शन विथ क्लोरीन, ठीक है। तो आई होप आपको सबको समझ में आया होगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।